वहीं किसान आंदोलन को लेकर हमारे संवाददाता प्रभाकर कुमार ने बीजेपी के वरिष्ठ नेता और सांसद जगदंबिका पाल से खास बातचीत की। आइए सुनते हैं।
किसानों का आंदोलन लगातार जारी है। किसान धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं। आगे हाईवे और टोल प्लाजा भी बंद करने की बात कर रहे हैं, रेल पटरियों पर जाने की बात करें। इस पर बातचीत करने के लिए बीजेपी के वरिष्ठ नेता जगदंबिका पाल जी हैं। पाल साहब, सरकार करे कि हम बातचीत के लिए तैयार हैं, लेकिन किसान करें कि जब तक बिल रद्द नहीं होगा हम बातचीत नहीं करेंगे।
देखिए, किसान इस आंदोलन को लेकर के सरकार कितने खुले मन से बात करने के लिए तैयार है। सोलह दिन हो गया, आज सरकार लगातार अपील कर रही है, लगातार हर इशूज को एड्रेस करना चाहती है और दो वरिष्ठ मंत्री, कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी, कॉमर्स मिनिस्टर, रेल मंत्री पीयूष गोयल जी और यहाँ तक कि अमित शाह जी भी किसानों को बुला करके मिल चुके हैं। तो अब स्वाभाविक है कि हम देश के किसानों के मन में अगर कोई संशय है, कोई भ्रम है, तो उसको दूर करने के लिए तैयार हैं और केवल बातचीत से नहीं, लिखित देने के लिए तैयार हैं। यहाँ तक कि जो विधेयक हमने पारित किया है बहुमत से, उसमें संशोधन करने के लिए तैयार हैं। तो अब अगर कोई विधेयक पारित हुआ हो और उस आंदोलन कोई किया जा रहा हो, तो इससे बड़ी सफलता क्या हो सकती है?
नहीं, लेकिन पाल साहब, वो लोग इस बात पे बराबर अड़े हुए हैं कि इसको बिल को वापस ले। क्या बिल वापस लेने का सवाल उठ रहा है?
नहीं, देखिए, अगर हम बिल में संशोधन करने के लिए तैयार हैं तो इससे ये साफ संकेत है कि हम अगर कोई बिल में कमी और खामी है तो उस यूनियनों से, उन संगठनों से हम विचार करके उसको हम संशोधित करेंगे। लेकिन बिल को खारिज किया जाए, ये तो पहली बार इस तरह की कोई मांग उठ रही है। तो इससे साफ है कि किसानों के हक को या किसानों के फायदे और नुकसान की चिंता इस आंदोलन में नहीं है। केवल ये आंदोलन है कि उस बिल को खारिज किया जाए। तो बिल तो खारिज होने का सवाल ही नहीं उठता है, क्योंकि अब जिस आंदोलन में चाहे किसान हो, अब वहाँ अगर उसी आंदोलन में पट्टियाँ लेकर के उमर खालिद, साजिल और तमाम वो लोग जो अलगाववादी हैं, उनकी रिहाई की मांग हो रही, जिनका किसानों से कोई लेना देना नहीं।
लगातार कई लोग कहते हैं कि सरकार किसानों के हित का नुकसान करे, ऐसा कुछ लग रहा है क्या आपको?
मुझे लगता है कि अगर ये सरकार किसानों के हित की बात नहीं कर रही है तो छः हज़ार रुपया प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि में देना, देश की आज़ादी के बाद नहीं, पूरी दुनिया में ऐसी कोई सरकार नहीं होगी जो 12 करोड़ किसानों को हर साल खाद के लिए, बीज के लिए, पेस्टिसाइड के लिए, सिंचाई के लिए छः हज़ार रुपया दो दो हज़ार की तीन किस्त दे रही हो, या कृषि के और सुरक्षा देने के लिए जिस तरह से ये तीनों विधेयक लेकर के आई हो, लगातार प्रधानमंत्री क्रॉप इंश्योरेंस लेकर के आया हो, या जिस तरीके से किसानों के लिए खाद की व्यवस्था हुई हो, जब तक बीजेपी एनडीए की सरकार नहीं थी, यूरिया खाद के लिए ब्लैक होता था।
लेकिन एक बात है, क्या सरकार किसानों से बातचीत के लिए तैयार है?
सरकार खुले मन से बातचीत करने के लिए तैयार है। नरेंद्र सिंह तोमर जी की अपील आ चुकी है और केवल बातचीत के लिए तैयार नहीं है, विधेयक में संशोधन के लिए भी तैयार है।
बिल्कुल, तो ये जगदंबिका पाल जी हैं जो साफ तौर से कह रहे हैं कि आंदोलन में जो किसान हैं उनके साथ तो हम हैं, उनसे बातचीत के लिए भी तैयार हैं, लेकिन जो कुछ अब बातें आ रही है उसकी जांच होनी चाहिए। इस समय दिल्ली से कैमरामैन देव के साथ प्रभाकर कुमार।